Hello my YouTube family and welcome to the Garden Story. तो स्टार्ट करते हैं हमारे किचन गार्डन की सैर, एक छोटा सा टूर। ये देख रहे हैं आप मिर्ची का पौधा, इसमें फ्लावरिंग हो रही है और कुछ कुछ छोटी मिर्चें भी निकल रही हैं। ये लगा है हमारा ककड़ी का प्लांट। इस प्लांट को हमने लगाया था फेब एंड में और ये अभी तक फ्रूटिंग कर रहा है। और ये है एक और मिर्ची का प्लांट जिसकी मिर्ची लाल होना शुरू हो गई है। ये बेचारी लाल मिर्ची, ये शुरू से लाल नहीं थी, उसे तो वक्त के थपेड़ों ने लाल बना दिया। <laughs> जोक्स अपार्ट, इसको हम लाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें लाल मिर्च पाउडर बनाना है इसका आगे चलकर।
ये है हल्दी का प्लांट।
फ्रेंड्स, हल्दी भी हमने चार से पाँच कंटेनर में लगाई है और इसे भी हम आगे चलकर हल्दी पाउडर बनाएँगे। ये है 18 टू 20 डेज पुराना लौकी का प्लांट।
ये कुछ और ककड़ी के प्लांट है जिसको लगभग 20 टू 22 डेज हो चुके हैं नए लगे हुए। इसमें भी छोटी-छोटी ककड़ियाँ निकलना शुरू हो गई हैं। इसमें हमें हैंड पॉलिनेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती। कुछ मेल फ्लावर्स होते हैं इसमें और कुछ फीमेल फ्लावर्स। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये फीमेल फ्लावर था और ये वाले मेल फ्लावर हैं।
अगर मैं कंपेयर करूँ ककड़ी के पौधे और खीरे के पौधे को, तो ककड़ी का पौधा मच ईजियर है ग्रो करने के लिए एज़ कंपेयर टू क्यूकुम्बर। लौकी की बेल जब आपकी बढ़ने लगे तो आप उसे रस्सी से ऊपर ज़रूर बांधें। ये है बीट रूट। मैंने कुछ बीट रूट्स भी लगा रखे हैं और बहुत अच्छे ग्रो कर रहे हैं। इस एक ही कंटेनर में मैंने ग्रीन चिली का पौधा भी लगाया है और साथ में कुछ बीट रूट्स भी लगाए हैं। बीट रूट्स कुछ दिन में पक बन के तैयार हो जाएँगे तो मैं उसे हटा लूँगी और समय-समय पर फर्टिलाइज़र ज़रूर डालें। इसमें भी, इस छोटे से प्लांट में भी फ्रूटिंग और फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी है। ये है भिंडी का पौधा और ये भी अब जल्द ही फ्रूटिंग करने लगेगा। अब आपको लेके चलती हूँ अपनी क्यारी की ओर। इस क्यारी में मेरे पास लगी है तीन से चार वैरायटी की सेवंती, मैरीगोल्ड और दो तीन कॉलीफ्लावर्स भी लगा रखी हैं। और ये देखिए सेवंती में अभी तक फ्लावरिंग हो रही है। आज इलेवेंथ जून है और अभी तक इसमें फ्लावरिंग चल रही है। हालाँकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, सनरेज काफ़ी हार्श है जिसकी वजह से इसकी पत्तियाँ सूखती जा रही हैं, बट फिर भी पौधा फ्लावरिंग कर रहा है। और ये लगा है देसी गुलाब, पिंक कलर वाला देसी गुलाब। ये भी फुल गर्मी में भी, मैं बोलूँ कि फुल समर मंथ में भी इसमें फ्लावरिंग कभी नहीं रुकती। ये फुल ईयर फ्लावरिंग करता है and it's a best rose plant. I would suggest everyone कि एक प्लांट ऐसा ज़रूर लगाएं। पिंक कलर का ये फ्लावर है देसी गुलाब।
आपके संग ककड़ी की कुछ हार्वेस्टिंग भी कर लेते हैं। ये है हमारा ब्रिंजल का प्लांट,
जिसमें छोटे से ब्रिंजल्स भी आना शुरू हो गए हैं। ये हमने लगा रखा है अमरूद का पेड़ जिसमें अच्छी फ्रूटिंग हो रही है। ये देखिए कॉलीफ्लावर्स कितने सुंदर लग रहे हैं ना, कितने प्रिटी लग रहे हैं। कुछ ही दिन में ये भी तैयार हो जाएंगे हार्वेस्टिंग के लिए।
ये है मेरा चेरी का पौधा, जिसमें कुछ फ्रूटिंग हो चुकी है और कुछ फ्लावर्स और फ्रूट्स और बनने जा रहे हैं जो कुछ समय बाद मैच्योर होंगे। ये है फिग का प्लांट, अंजीर का पौधा। इसे मैंने दो महीने पहले नर्सरी से मंगा कर लगाया था और ये अब देखिए फ्रूटिंग भी करने लगा। फ्रेंड्स, फिग के प्लांट को आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ये बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। ये है मेरे कुछ दूसरे भिंडी के पौधे जिसमें फ्लावरिंग फ्रूटिंग दोनों हो रही है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि लाल मिर्ची पाउडर मैं घर पर खुद बनाती हूँ, तो ये लाल मिर्चियाँ जो हैं, मैच्योर्ड मिर्चियाँ, इनको मैं तोड़ कर सुखा देती हूँ धूप में और कंटेनर में इकट्ठे करते जाती हूँ। जैसे ही मेरा कंटेनर भर जाता है, लगभग एक किलो के करीब मेरे पास सूखी लाल मिर्चें इकट्ठी हो जाती हैं, तो मैं इनको पीस लेती हूँ और बहुत ही अच्छा सा ऑर्गेनिक लाल मिर्ची का पाउडर घर में ही तैयार हो जाता है। अब मैं आपको दिखा रही हूँ करेले का पौधा। इस करेले के पौधे में बहुत अच्छी फ्रूटिंग हुई है इस बार और ये देखिए करेला मैं आपके सामने तोड़ भी रही हूँ। I hope new gardeners को मेरे इस वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ हेल्प मिली होगी। तो बने रहिए द Garden Story में, फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ।